नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर संदीप कुमार जैन है और आज हम मनोविज्ञान विषय की कक्षा 12 के अध्याय चार, मनोवैज्ञानिक विकार के भाग तीन का अध्ययन करेंगे। भाग एक में हम अपसामान्यता तथा मनोवैज्ञानिक विकार के संप्रत्यय, मनोवैज्ञानिक विकारों का वर्गीकरण, अपसामान्य व्यवहार के अंतर्निहित कारक और अपसामान्य व्यवहार के मॉडलों का अध्ययन किया। तथा भाग दो में दुश्चिंता विकार, मनोग्रस्ति बाध्यता तथा संबंधित विकार, अभिघात तथा दबाव कारक विकार, कायिक अभिलक्षण संबंधी विकार और विच्छेदी विकारों को समझा। इस भाग में हम अवसादी विकार, द्विध्रुवीय तथा संबंधित विकार, मनोविदिलता वर्णक्रम तथा मनोविक्षिप्ति विकार, तंत्रिका विकासात्मक विकार, हानिकारक विघटनकारी आवेग नियंत्रण तथा आचरण विकार, पोषण तथा भोजन विकार और मादक द्रव्य संबंधी तथा व्यसनकारी विकारों को समझेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे अवसादी विकार की। भावदशा विकार, मूड डिसऑर्डर्स, मनोविकारों की वर्गीकरण की एक श्रेणी है, जिसमें अवसादी विकार, उन्मादी विकार और द्विध्रुवीय विकार को सम्मिलित किया गया है। अवसाद मनोविकारों में सर्वाधिक पाए जाने विकारों में से एक है। अवसाद विकार होने पर व्यक्ति की भावदशा नकारात्मक हो जाती है और व्यवहार में भी परिवर्तन होते हैं। अवसादी विकारों में मुख्य अवसादी विकार मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर सर्वाधिक पाया जाता है। इस विकार में जीवन की अधिकांश गतिविधियों में व्यक्ति की रुचि घट जाती है या उसे आनंद नहीं रह जाता है। व्यक्ति को निंद्रा संबंधी, नींद संबंधी समस्याएँ होने लगती हैं। वह थकान महसूस कर सकता है, स्पष्ट चिंतन करने में असमर्थता होती है। मृत्यु का भय या फिर आत्महत्या करने के विचारों का आना, इन जैसे लक्षणों को देखा जा सकता है। अपने आप को अत्यधिक दोष देना या फिर मूल्यहीनता का भाव भी आता है।
अब हम बात करते हैं द्विध्रुवीय विकार की। द्विध्रुवीय भावदशा विकार को पहले उन्माद अवसाद या उत्साह विषाद विकार भी कहा जाता था। अवसाद और उन्माद वैकल्पिक रूप से उपस्थित रहते हैं। उन्माद की स्थिति में व्यक्ति ज़्यादा बातें करता है, कई प्रकार के कार्यों में रुचि लेने लगता है, नींद कम हो जाती है, नई योजनाएँ बनाने लगता है। भावदशा विकारों में एक और विकार जो इसके साथ ही हम अध्ययन करते हैं, वह है आत्महत्या संबंधी विकार। आत्महत्या जैविक, अनुवांशिक, मनोवैज्ञानिक, समाजशास्त्रीय, सांस्कृतिक और पर्यावरणीय कारकों के जटिल संबंधों का परिणाम है। यह देखा गया है कि समस्या समाधान, दबाव प्रबंधन और सांवेगिक अभिव्यक्ति में कठिनाई आत्महत्या के कारण की ओर संकेत करते हैं। प्रगतिवादी शोधों के बावजूद आज भी आत्महत्या को कलंक के रूप में देखा जाता है, जिसके कारण आत्महत्या का विचार आने पर व्यक्ति सहायता प्राप्त करने का प्रयास नहीं करता है। सही समय पर पहचान कर उचित हस्तक्षेप करके आत्महत्या की रोकथाम की जा सकती है। कई विद्यार्थियों द्वारा परीक्षा परिणाम आने के बाद या अन्य दबावपूर्ण स्थितियों में आत्महत्या की जाती है। ऐसे विद्यार्थियों की पहचान कर उनके व्यवहार परिवर्तन को गंभीरता से लेना चाहिए और दबाव का सामना कर सकने हेतु सकारात्मक कौशलों का विकास किया जाना चाहिए। चलिए अब हम बात करते हैं मनोविदिलता संबंधी विकारों की। मनोविदिलता विकार में चिंतन प्रक्रिया में बाधा, विचित्र प्रत्यक्षण और अस्वाभाविक सांवेगिक स्थितियाँ तथा पेशीय असामान्यता जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। इन लक्षणों के कारण से व्यक्तिगत, सामाजिक और व्यावसायिक जीवन में गिरावट आती है। लक्षणों को सकारात्मक लक्षण, नकारात्मक लक्षण और मनः चलित लक्षण में वर्गीकृत किया जा सकता है। सकारात्मक लक्षण। सकारात्मक लक्षण का मतलब है कि कुछ तरह की विशेष लक्षणों की उपस्थिति होना, जैसे कि भ्रमाशक्ति, डिलूजन्स। कई तरह की भ्रमाशक्ति हो सकती है, जैसे उत्पीड़न भ्रमाशक्ति, डिलूजन ऑफ पर्सिक्यूशन। यह मानना कि दूसरे लोग उनके विरुद्ध षड्यंत्र कर रहे हैं, उनकी जासूसी कर रहे हैं या फिर उनकी निंदा कर रहे हैं।
दूसरे तरह की भ्रमाशक्ति हो सकती है संदर्भ भ्रमाशक्ति, डिल्यूजन ऑफ रेफरेंस। इसमें व्यक्ति दूसरे व्यक्ति की क्रियाओं को अपने संदर्भ में जोड़ लेता है। जैसे राह चलते किसी हंसते हुए व्यक्ति को देखकर वह कह सकता है कि वह व्यक्ति मेरा मजाक उड़ा रहा है। वस्तुओं या घटनाओं के प्रति भी व्यक्तिगत संदर्भ जोड़ा जा सकता है। अगले तरह की भ्रमाशक्ति है महानता भ्रमाशक्ति, डिल्यूजन ऑफ ग्रैंड्योर। इसमें व्यक्ति स्वयं को बहुत सी विशेष शक्तियों से संपन्न मानने लगता है। उसे लगता है वह कुछ खास वैज्ञानिक शक्तियों से संपन्न है, वह कुछ खास सुपरनैचुरल पावर लेकर आया है, उसमें कुछ दिव्य शक्तियां हैं। इसके अलावा कुछ और तरह की भ्रमाशक्ति हो सकती है, जैसे नियंत्रण भ्रमाशक्ति, डिल्यूजन ऑफ कंट्रोल। व्यक्ति यह मानता है कि मेरे विचार, मेरी भावनाएं, मेरी क्रियाएं किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा नियंत्रित की जा रही हैं। कई व्यक्तियों में एक से अधिक भ्रमाशक्ति एक साथ पाई जा सकती है। औपचारिक चिंतन विकार देखने मिल सकता है। बातचीत में तेजी से विषय परिवर्तन कर संप्रेषण को जटिल बना देते हैं। नए तरह के शब्द, नए मुहावरे खोज लेते हैं। एक ही बात को बार-बार दोहरा सकते हैं। इसके साथ विभ्रांति, हैलुसिनेशन का भी लक्षण सकारात्मक लक्षण है। विभ्रांति की स्थिति में व्यक्ति उद्दीपक की अनुपस्थिति में उसका प्रत्यक्षण करता है। हिंदी भाषा की कुछ पुस्तकों में इस स्थिति को अवस्तुबोधन भी कहा गया है। अवस्तुबोधन मतलब वस्तु नहीं है फिर भी उसका बोध हो रहा है, उसका आभास हो रहा है। और यह हैलुसिनेशन, यह अवस्तुबोधन विभ्रांति श्रवण विभ्रांति हो सकती है, व्यक्ति को कुछ आवाज सुनाई दे सकती है। स्पर्श विभ्रांति हो सकती है, उसको कुछ स्पर्श होता हुआ महसूस हो सकता है। दैहिक विभ्रांति हो सकती है, दृष्टि विभ्रांति हो सकती है, उसको कोई व्यक्ति दिखाई दे सकता है। या घ्राण विभ्रांति हो सकती है, उसको कुछ अलग तरह की गंध का आभास हो सकता है। विभ्रांति के अलावा मनोविदिलता वाला व्यक्ति अनुपयुक्त भाव प्रकट करता है। ये रोगी ऐसे संवेग प्रदर्शित करते हैं कि जो स्थिति के अनुरूप नहीं है, जैसे कि खुशी के वातावरण में अचानक से रोने लगना या दुख भरी स्थिति में हंस देना।
चलिए अब हम बात करते हैं नकारात्मक लक्षण की। नकारात्मक लक्षण से तात्पर्य है कुछ गतिविधि या कुछ लक्षणों का घटना। सबसे पहले वाक अयोग्यता। इसमें बातचीत में कमी देखने मिल सकती है, बातचीत करना बंद कर सकता है या कम कर सकता है। विसंगत भाव, ब्लंटेड अफेक्ट, दूसरों की तुलना में कम क्रोध, कम दुख, कम खुशी या कम भावनाएँ प्रदर्शित करता है। भाव कुंठित भी हो सकते हैं, किसी भी प्रकार का कोई भाव प्रकट ही नहीं करना। अगला लक्षण है इच्छा शक्ति न्यूनता। कार्य शुरू करने या उसे पूरा करने में असमर्थता प्रदर्शित करता है। सामाजिक रूप से भी व्यक्ति अलग-अलग रहना चाहता है। इसके साथ-साथ मनः चालित लक्षण, साइकोमोटर सिम्टम्स भी व्यक्ति प्रदर्शित कर सकता है। इसके अंतर्गत अस्वाभाविक रूप से चलना, विचित्र मुखाकृति बनाना, अजीब सी मुद्राएँ बनाना, इस तरह के लक्षण बढ़ जाने पर उसे कैटाटोनिया कहा जाता है। बिल्कुल से गतिहीन होकर एक ही जगह पर खड़े रहना कैटाटोनिक जड़ीमा कहलाता है। इसको कैटाटोनिक स्टूपर भी कहा जाता है। घंटों एक ही मुद्रा प्रदर्शित करने को कैटाटोनिक दृढ़ता कहते हैं, कैटाटोनिक रिजिडिटी। इसमें व्यक्ति एक ही मुद्रा में इस तरह से या फिर इस तरह से या फिर ऐसे कई घंटों खड़ा रह सकता है। इसके अतिरिक्त कुछ विचित्र तरह की मुद्रा भी व्यक्ति बना सकता है और इस तरह से विचित्र मुद्रा बनाने को कैटाटोनिक संस्थिति, कैटाटोनिक पोस्चरिंग कहते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि मनोविदलता में कई तरह के गंभीर लक्षण पाए जाते हैं। अब हम बात करते हैं तंत्रिका विकासात्मक विकारों की। इसमें भी सबसे पहले हम बात करते हैं अवधान न्यूनता अतिक्रिया विकार। सामान्य रूप से इसको, प्रचलित रूप से इसको ADHD के रूप में जाना जाता है, attention deficit hyper activity disorder. इसका पहला लक्षण है अनवधान। काम या खेल में मानसिक प्रयास को ज़्यादा देर तक नहीं बनाए रख पाते। एक वस्तु पर ध्यान केंद्रित करने में, एक वस्तु पर ध्यान लगाने में कठिनाई होती है। अनुदेशों का पालन करने में कठिनाई होती है।
भूल जाते हैं, दिया गया काम पूरा नहीं कर पाते हैं। जल्दी से अभिरुचि समाप्त हो जाती है। दूसरे तरह का लक्षण है आवेगशीलता। तात्कालिक प्रतिक्रिया पर नियंत्रण नहीं कर पाते हैं। काम करने से पहले सोचते नहीं हैं। प्रतीक्षा करने में कठिनाई महसूस करते हैं। तात्कालिक प्रलोभन को रोकने में कठिनाई महसूस करते हैं और परितोषण में विलंब सहन नहीं कर पाते। अगले तरह का लक्षण है अतिक्रिया। बिना मतलब यहाँ वहाँ भागते रहते हैं, कुछ ना कुछ उपद्रव करते रहते हैं। इसके बाद विकासात्मक स्थिति का अगला विकार है स्वलीनता वर्णक्रम विकार, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। इस तरह के विकार में तीन मुख्य लक्षण हैं। पहला है सामाजिक अंतःक्रिया में कमी, संप्रेषण कौशलों में कमी और तीसरा रूढ़ियुक्त व्यवहार या पुनरावृत्ति व्यवहार। कम गंभीर से लेकर अधिक गंभीर तक इन लक्षणों का एक पूरा वर्णक्रम होता है, एक पूरा स्पेक्ट्रम होता है। सबसे पहले हम सामाजिक अंतःक्रिया में कमी की बात करते हैं। मित्रवत होने में कठिनाई महसूस कर सकते हैं, सामाजिक व्यवहार प्रारंभ करने में कठिनाई महसूस करते हैं, दूसरों की भावनाओं के प्रति अनुक्रियाशील होने में कठिनाई महसूस करते हैं, अपने अनुभव या अपने संवेग दूसरों से साझा करने में कठिनाई इनको आती है। संप्रेषण कौशलों में भी कमी होती है। मौखिक और अमौखिक दोनों तरह के संप्रेषण इनके लिए मुश्किल लगते हैं। स्वलीनता से ग्रस्त बच्चे, कुछ बच्चे बोल ही नहीं पाते। जो बोलना सीख पाते हैं उन बच्चों में भी वाक प्रतिरूप असामान्य हो सकता है, वाक पुनरावृत्ति हो सकती है। अब बात करते हैं रूढ़ियुक्त व्यवहार की या पुनरावृत्ति व्यवहार की। शरीर को लगातार इस तरह से हिलाते रह सकते हैं, गोल गोल घूमते रह सकते हैं, लगातार घंटों ताली बजाते रह सकते हैं या फिर वस्तुओं को एक क्रम में जमाते रह सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं बौद्धिक अक्षमता की। अध्याय एक में हमने जाना है कि बुद्धि लब्धि सत्तर से कम, अनुकूलन व्यवहार में सीमितता और ये दोनों लक्षण विकासात्मक अवस्था में घटित होते हैं।
तब हम किसी बच्चे को बौद्धिक अक्षमता से ग्रसित कह सकते हैं। बुद्धि लब्धि 70 से जितना कम होती जाती है, गंभीरता का स्तर उतना बढ़ता जाता है। बौद्धिक अक्षमता की गंभीरता के आधार पर कुछ क्षेत्रों में भिन्नता देखने मिल सकती है, जैसे कि आत्म अवलंबन, सेल्फ सपोर्ट, अपना खुद के काम करना। यदि बुद्धि 70 के आसपास है, निम्न तरह की बौद्धिक अक्षमता है, तो बच्चा आत्म अवलंबन में कुशल होगा, किंतु बौद्धिक अक्षमता की गंभीरता बढ़ने पर आत्म अवलंब धीरे-धीरे कम हो सकता है। इसी तरह से भाषा संप्रेषण में भिन्नता देखने मिल सकती है, शैक्षणिक कौशलों में भिन्नता देखने मिल सकती है, सामाजिक कौशलों में भिन्नता देखने मिल सकती है, व्यावसायिक समायोजन और वयस्क जीवन में भिन्नता देखने मिल सकती है। अब हम बात करते हैं विशिष्ट अधिगम विकार की, स्पेसिफिक लर्निंग डिसऑर्डर। इस तरह के विकार में बच्चा सूचना को अच्छे तरह से ग्रहण कर उसे आगे बढ़ाने में कठिनाई महसूस करता है। विकार की स्थिति विद्यालयी जीवन में प्रकट होने लगती है। अधिगम के किसी विशिष्ट क्षेत्र में कठिनाई पाई जाती है, जैसे कि लिखने में कठिनाई या फिर पढ़ने में कठिनाई या फिर अंक संबंधी कठिनाई। अब हम बात करेंगे हानिकारक या विघटनकारी आवेग नियंत्रण तथा आचरण विकार की। इसके अंतर्गत सबसे पहले विरुद्धक अवज्ञाकारी विकार। इस विकार में उम्र से अनुपयुक्त हठ व्यक्ति प्रदर्शित कर सकता है। मतलब छोटे बच्चे यदि कोई हठ कर रहे हैं ठीक है, लेकिन उम्र बढ़ने के बाद भी व्यक्ति का हठ करने का व्यवहार है, चिड़चिड़ापन है, दुराग्रही है, अवज्ञाकारी है, शत्रुतापूर्ण व्यवहार कर रहा है और अपने व्यवहार को सही भी ठहराता है। उसका तर्क होता है कि ऐसी परिस्थिति में मेरा व्यवहार ठीक था, इस परिस्थिति में यही संभव था। आचरण विकार और समाज विरोधी व्यवहार, परिवार की प्रत्याशाओं, समाज के मानकों और दूसरों के व्यक्तिगत अधिकारों का उल्लंघन इस तरह के व्यक्ति कर सकते हैं। आक्रामक व्यवहार का प्रदर्शन करते हैं, हानि की धमकी दे सकते हैं, संपत्ति का नुकसान कर सकते हैं, नियमों का उल्लंघन करते हैं, यहाँ तक कि चोरी कर सकते हैं। आक्रामकता शाब्दिक स्तर पर भी हो सकती है और शारीरिक स्तर पर भी आक्रामकता देखने मिल सकती है। चलिए अब हम बात करते हैं पोषण तथा भोजन संबंधी विकार। ये तीन तरह के हैं। सबसे पहले क्षुधा अभाव, एनोरेक्सिया नर्वोसा। इस विकार में व्यक्ति को अपनी शरीर प्रतिमा, बॉडी इमेज के बारे में गलत धारणा होती है, जिसके कारण वह अपने आप को अधिक वजन वाला व्यक्ति समझता है और अपनी छवि सुधारने के लिए भोजन लेने से इनकार करता रहता है। लगातार वाद्य व्यायाम करता है, कंपल्सिव एक्सरसाइज करता रहता है। लगातार भूखे रहने से या बहुत कम खाना खाने से व्यक्ति अत्यधिक कमजोर हो जाता है। व्यक्ति अपने को मृत्यु की स्थिति तक भूखा रख सकता है। एक दूसरे तरह की भोजन संबंधी विकार है क्षुधा अतिशयता, बुलिमिया नर्वोसा। इस अवस्था में व्यक्ति अधिक मात्रा में भोजन ग्रहण करता है, लेकिन वजन बढ़ जाने का डर भी उसे रहता है, इसलिए उससे बचने के लिए वह कुछ दवाओं का प्रयोग करने लगता है या फिर पेट को साफ करने का प्रयास करता है, कोशिश करता है, कई बार तो उल्टी करके वह अपने पेट को साफ करने का प्रयास करता है और उसे लगता है कि इससे उसका वजन नियंत्रण हो रहा है और व्यायाम करके वह अपने आप को नियंत्रित करता है। एक बार पेट साफ हो जाने से उसे सांवेगिक रूप से संतुष्टि का अनुभव होता है। अगले तरह का विकार है अनियंत्रित भोजन विकार, विंग ईटिंग। इस विकार में व्यक्ति अत्यधिक भोजन लेता है, बार-बार भोजन करता है, जल्दी-जल्दी खाना खाता है। हालांकि इस विकार में क्षुधातिशयता की तरह अधिक खाना खा लेने की कोई कंपनसेशन नहीं करता, कोई क्षतिपूर्ति नहीं करता, उसे इस बात की कोई चिंता नहीं होती है। तो इस तरह के तीन विकार हैं जो भोजन से संबंधित विकार हैं। अब हम बात करते हैं मादक द्रव्य संबंधी तथा व्यसनकारी विकारों की। व्यक्ति कुछ तरह के व्यसन अपना सकता है। सबसे ज़्यादा प्रचलित व्यसन देखने में आता है मद्य का, शराब का। जो लोग लगातार अधिक मात्रा में शराब का सेवन करते हैं वह उस पर निर्भर हो जाते हैं।
कठिन परिस्थिति का सामना करने के लिए शराब का सहारा लेते हैं। सामाजिक संबंध में मुश्किलें आने लगती हैं। चिंतन की क्षमता और कार्य क्षमता प्रभावित होने लगती है। लगातार शराब लेने से उसके प्रति एक सहनशीलता विकसित हो जाती है। अर्थात अब पहले जितनी मात्रा में शराब लेने पर पहले जितना प्रभाव असर देखने नहीं आता। तो इसका परिणाम यह होता है कि व्यक्ति प्रभाव हासिल करने के लिए शराब की मात्रा में वृद्धि कर देता है। शराब बंद करने पर विनिर्वर्तन लक्षणों, विड्रॉल सिम्टम्स का भी सामना करना पड़ सकता है। शारीरिक स्वास्थ्य के साथ-साथ शराब मानसिक स्वास्थ्य को भी प्रभावित करती है। इसके अतिरिक्त व्यक्ति कई और तरह के नशे ले सकता है, कई और तरह के व्यसन कर सकता है। एक प्रचलित व्यसन है हेरोइन का। इसको लेने वाले व्यक्तियों में सामाजिक और व्यावसायिक क्रियाकलापों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। मस्तिष्क के श्वसन केंद्रों को यह धीमा कर देती है और कई बार मृत्यु का कारण बनती है। एक और प्रचलित नशा है कोकीन। कोकीन अल्पकालिक स्मृति व अवधान को प्रभावित करती है। लगातार उपयोग ऐसे प्रतिरूप को बनाता है कि व्यक्ति दिन भर नशे में रह सकता है। सेवन बंद करने पर निद्रा संबंधी समस्याएं, अवसाद या दुश्चिंता का अनुभव कर सकता है। इन नशों के अलावा, इन व्यसनों के अलावा व्यक्ति तंबाकू, गांजा, भांग, अफीम, कफ सिरप, दर्द निवारक दवाइयाँ, नींद की गोलियाँ, चाय, कॉफ़ी आदि तक की लत लगा लेता है। तो इस तरह से ये कई व्यसनकारी विकार हैं। यदि हम इन पर निर्भर होते हैं तो हमारी मुश्किलें बढ़ती हैं। तो छात्रों, इस भाग में हमने अवसादी विकार को समझा, द्विध्रुवीय विकार को समझा, मनोविदिलता, वर्णक्रम और मनोविक्षिप्त विकारों को जाना, तंत्रिका विकासात्मक विकारों पर चर्चा की, हानिकारक या विघटनकारी आवेग नियंत्रण संबंधी या आचरण संबंधी विकारों पर हमने बात की, पोषण तथा भोजन संबंधी विकारों को हमने समझा, मादक द्रव्य संबंधी और व्यसनकारी विकारों को हमने जाना। धन्यवाद।